जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का एक ऐसी टॉप ट्रेंडिंग वीडियो में जहां से क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं। तो दोस्तों आज की यह वीडियो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दिवस पर आधारित होगी। क्वेश्चंस की संख्या मिनिमम 25 रहेंगे और यह वही क्वेश्चन है जो एग्जाम में आते हैं, कोई फालतू का प्रश्न एक भी नहीं रखा है। और सुपर फास्ट एक्सप्रेस वीडियो यानी 5 से 7 मिनट के अंदर हम इस वीडियो को खत्म करेंगे। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यह रहा, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है तो आप सभी को पता होगा। यदि आप 8 मार्च को यहां पर लॉक कर रहे हैं तो बिल्कुल सही बात है, ऑप्शन नंबर बी लॉक हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाते हैं। नेक्स्ट, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? एनवायरमेंट की बात करें तो यह वर्ल्ड एनवायरमेंट डे मनाते हैं प्रत्येक साल 5 जून को। और जो एनवायरमेंट शब्द है यानी पर्यावरण का जो हिंदी रूपांतरण है एनवायरमेंट, और यह शब्द कहां का है, कैसे लिया गया है, तो फ्रेंच भाषा का शब्द है, इस चीज को भी आप याद रखें। नेक्स्ट, प्रतिवर्ष विश्व जनसंख्या दिवस निम्नलिखित में किस दिन मनाया जाता है? तो जनसंख्या के मामले में चाइना के बाद भारत दूसरा सबसे बृहत देश है, सबसे बड़ा दे, देश है। अगर बात करें यहां पर विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है, तो यह मनाया जाता है 11 जुलाई को मनाया जाता है, इसलिए ऑप्शन जाएगा किसके साथ, बी के साथ। नेक्स्ट, हिंदी दिवस के रूप में कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय से क्वेश्चन है, राष्ट्र में हिंदी दिवस। अब दो क्वेश्चन यहां से बनेंगे दोस्त, दो क्वेश्चन बनेंगे। 10 जनवरी, 10 जनवरी जो है मनाते हैं वर्ल्ड हिंदी डे, तो वर्ल्ड हिंदी डे। और 14 सितंबर, 14 सितंबर की बात करेंगे तो यहां पर राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाते हैं, जो हम इंडिया की बात करते हैं। तो यहां पर फिलहाल क्या हो जाएगा, यहां पर क्या हो जाएगा, 10 जनवरी तो ऑप्शन में है नहीं, 14 सितंबर है। Question number 5, question number 5 कह रहा है विश्व मानवताधिकार दिवस। ये बहुत बार पूछा जाता है, वर्ल्ड ह्यूमन राइट डे। और जो अपना राइट यानी अगर आपको राइट नहीं मिल रहा है तो कहीं ना कहीं न्यायालय में चले जाते हो आप। मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है, तो आंसर जाएगा 10 दिसंबर को, यानी ऑप्शन जाएगा किसके साथ, डी के साथ। नेक्स्ट, विश्व वानिकी दिवस, वर्ल्ड फॉरेस्ट्री डे। अब दोस्त यहां पर यह क्वेश्चन पिछली बार एग्जाम में देखना, देखने को मिला था, एक छोटे से एग्जाम, बड़े एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। छोटे बड़े से मतलब नहीं, आप अपने एग्जाम को पॉइंट करिए और इस क्वेश्चन को उठा के आइएगा। विश्व वानिकी दिवस जो है कब मनाया जाता है, तो आपको बता देते हैं कि 21 मार्च। यदि आप ऑप्शंस में मार रहे हैं, लॉक कर रहे हैं, तो बिल्कुल सही बात है, ऑप्शन जाएगा बी के साथ। अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस, देखिएगा भारत में विकलांग शब्द को दिव्यांग कहा जाता है। अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस यहां पर इसलिए ही लिया गया है क्योंकि दिव्यांग भारत में कहा जाता है, और हम भी दिव्यांग कहना चाहेंगे क्योंकि भारत सरकार ने विकलांग शब्द को हटा के दिव्यांग कर दिया है। लेकिन जो एनसीईआरटी बुक्स हैं वो अंतर्राष्ट्रीय लेवल की बात नहीं करती हैं, वो इसी क्वेश्चन को देखेंगे। अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस कब मनाया जाता है? अगर हम इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाए 3 दिसंबर को मनाया जाता है, तो ऑप्शन जाएगा किसके साथ, बी के साथ। नेक्स्ट, विश्व स्वास्थ्य दिवस, वर्ल्ड हेल्थ डे, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट है। स्वास्थ्य पर देखा जाए तो कोरोना काल में स्वास्थ्य ही स्वास्थ्य कहीं ना कहीं मुद्दे में रहा है। विश्व स्वास्थ्य दिवस वर्ल्ड हेल्थ डे कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा जो सात अप्रैल बच्चे कह रहे हैं, यहाँ पर वो राइट आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर किसके साथ? सी के साथ। नेक्स्ट, विश्व पर्यटन दिवस वर्ल्ड टूरिज्म डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड टूरिज्म डे, ये 25 क्वेश्चन वो को वो क्वेश्चन है जो हमेशा पूछे जाते हैं। यदि पहली बार आप हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पूरे पार्ट यानी हर एक सब्जेक्ट उठाओ और उसका क्विकली रिवीजन करा दो। यही या ये यहाँ पर होता है और पूरे साल का करंट अफेयर बिल्कुल मुफ्त में। तो इसलिए सभी बहनें सभी भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि आप हमारा एक परिवार हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर जाएगा सत्ताईस सितंबर के साथ और ऑप्शन जाएगा किसके साथ? सी के साथ। अंतर्राष्ट्रीय महिला हिंसा उन्मूलन दिवस, महिला जो हिंसा होती है उन्मूलन, उन्मूलन का मतलब होता है समाप्त करना। जो महिलाओं के प्रति हिंसा है उसको समाप्त करने वाला दिवस, एक तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला हिंसा उन्मूलन दिवस कब मनाया जाता है? तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर काफी चर्चे में रहता है, 25 नवंबर को मनाते हैं, ऑप्शन जाएगा सी के साथ। नेक्स्ट, विश्व उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? विश्व उपभोक्ता दिवस हम कब मनाते हैं? तो दोस्तों याद रखिएगा जो विश्व उपभोक्ता दिवस है ना, इसको हम मनाते हैं 15 मार्च को। आंसर किसके साथ? ऑप्शन नंबर ए के साथ। नेक्स्ट, विश्व डाक दिवस किस, यानी वर्ल्ड पोस्टल डे, जो डाक दिवस है भारत में, छोड़ो विश्व की बात कर रहा है और विश्व से क्वेश्चन पूछा जाता है, विश्व डाक दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर जाएगा किसके साथ? 9 अक्टूबर के साथ। ये क्वेश्चन आता है, कई बार आया है। यूनिसेफ डे के रूप में कब मनाया जाता है? यूनिसेफ डे की बात करते हैं तो बच्चों की भी बात आती है, ठीक है ना, शांति की भी बात आती है। निम्नलिखित में कौन सा दिन यूनिसेफ दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो यूनिसेफ दिवस के रूप में मनाते हैं आप 11 दिसंबर के साथ, और हम ये कह सकते हैं कि 13 का क्या हो जाएगा? डी आंसर हो जाएगा 11 दिसंबर के साथ। संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा हर वर्ष 2 अक्टूबर को घोषित कर दिया गया है। 2 अक्टूबर को क्या घोषित किया गया? अब 2 अक्टूबर को जो घोषित किया गया है ना, वो कहीं ना कहीं भारत में 2 अक्टूबर में 2-3 चीजें हैं, आप जानते हो। और संयुक्त राष्ट्र महासंघ के द्वारा जो अंतरराष्ट्रीय लेवल का क्वेश्चन है वो आंसर किसके साथ जाएगा? अंतरराष्ट्रीय अहिंसा दिवस। अहिंसा दिवस गांधी जी से संबंधित है और इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा ए के साथ। यूनेस्को ने निम्नलिखित में से किस दिन को अंतरराष्ट्रीय साक्षरता, आगे लिखा नहीं है, साक्षरता दिवस, क्या है, साक्षरता दिवस मनाया जाता है। तो क्वेश्चन में बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट पूछा जाता है कि भारत में साक्षर के मामले में कौन है अग्रणी, तो केरल सबसे जो है अग्रणी है और बिहार पीछे आता है। और बिहार में मैंने कई बार आपसे बोला है कि बिहार में योद्धा रहते हैं, बिहार में जबरदस्त तरीके से तैयारी करने वाले, यूपी बिहार का जो बच्चा है वो कहीं ना कहीं जमीनी स्तर से निकलता है। और जमीनी स्तर, ऐसा नहीं कि अन्य राज्य नहीं है, लेकिन जो एक आप देखते हो कि सिविल सेवाओं में देखा जाए तो परचम लहराने का काम सबसे ज्यादा होता है, ठीक है।
तो फ़िलहाल अगर बात की जाए पंद्रह नंबर में, यूनेस्को ने निम्नलिखित में से किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस के रूप में मनाया? पंद्रह नंबर का आठ सितंबर हो जाएगा, ऑप्शन ए जाएगा। विश्व परिवेश दिवस कब मनाया जाता है? सोलह नंबर। विश्व परिवेश दिवस मनाया जाता है पाँच अक्टूबर को। यदि आप ऑप्शन नंबर डी मार रहे हैं, अगर पता नहीं है तो इसको तुरंत स्टार बना के लिख लीजिएगा। परिवेश लिखिए आगे, आंसर लिख दीजिए। इतना ही करना है अपने नोट्स में। इंटरनेशनल पीस डे, जो शांति दिवस है, विश्व में जो शांति दिवस है वो कब मनाते हैं? तो दोस्तों याद रखिएगा, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो 21 सितंबर के साथ चला जाएगा, यानी 21। नेक्स्ट, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस भारत से क्वेश्चन है। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है 28 फरवरी को। कैसे याद करोगे? फरवरी 18, फरवरी 28 दिन की होती है मात्र, और कोई महीना 28 दिन का नहीं होता है। 28 होगी या 29 होगी, लेकिन 28 का कोई महीना नहीं, 29 का तो 29 का भी नहीं होता, 30 और 31 के होते हैं। लेकिन एकमात्र 12 महीनों में एक ऐसा महीना है जो 28 दिन का होता है, और ये विज्ञान दिवस विज्ञान की खोज है। तो भैया कहीं ना कहीं इस तरीके से आप याद कर सकते हो कि हमारे वैज्ञानिकों ने कैसा महीना खोजा जो कहीं ना कहीं फरवरी 28 दिन की है। इसे याद करना है, खोजा नहीं है, नहीं तो आप लोग ये समझो कि खोजा है, ठीक है, याद करने की बात कर रहे हैं। विश्व तंबाकू दिवस यानी निषेध दिवस। निषेध का मतलब होता है कि निषेध का मतलब होता है कि भैया इसको बंद करो। निषेध का मतलब होता है इसको यूज ना करो तंबाकू को। तंबाकू दिवस जो है, निषेध दिवस कब मनाते हैं? तो 19 का क्वेश्चन आंसर जाएगा 31 मई। बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। और इसमें तीन हटा दो, एक मई बचेगा, तो एक मई होता है मजदूर दिवस। क्लियर है? विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो पृथ्वी दिवस मनाया जाता है 22 अप्रैल को मनाया जाता है, और 22 अप्रैल है कहां पर? ऑप्शन नंबर डी में। और अगर आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है तो चलिए देख लेते हैं 21 में। आपको पता है कि भाई 22 फरवरी, 22 अप्रैल को, देखिए 22 अप्रैल को क्या मनाते हैं? पृथ्वी दिवस, अर्थ डे। और 22 मार्च को क्या मनाते हैं? जल दिवस। तो दोनों में क्वेश्चन में फर्क है। मैंने कहा 22 मार्च तो वाटर और 22 अप्रैल तो अर्थ, ठीक है ना। और 22 मई जैव विविधता दिवस यानी बायो, बायोडाइवर्सिटी डे। यूनेस्को ने किस तिथि को विश्व शिक्षक दिवस के रूप में घोषित किया है? तो दोस्तों याद रखिएगा, यहां से बनेंगे दो क्वेश्चन, यहां से बनेंगे दो क्वेश्चन, और आप इस क्वेश्चन को नहीं कर पाओगे। मुझे पता है दोस्तों, आप इस क्वेश्चन को नहीं कर पाओगे। बहुत रेयर केस में एक परसेंट बच्चे मिलेंगे इस क्वेश्चन को करने के लिए। आपने मार लिया होगा, आंसर मार लिया होगा, मुझे पता है। अब नहीं बदलना है, जो आपने पहले सोचा था वही आपका आंसर है। 22 नंबर का जो आंसर जाएगा वो ऑप्शन नंबर जाएगा 5 अक्टूबर के साथ, क्योंकि देखिएगा यहां पर दो क्वेश्चन बनेंगे। विश्व शिक्षक दिवस 5 अक्टूबर, ठीक है ना, और भारत में जो राष्ट्रीय शिक्षक दिवस है, जब केवल कहे कि भाई टीचर डे कब मनाया जाता है, तो 5 सितंबर को, सर्वपल्ली राधाकृष्णन के यादगार में। तो फ़िलहाल भारतीय राष्ट्रीय जो है शिक्षक दिवस में आएगा पाँच सितंबर और पाँच अक्टूबर आएगा विश्व शिक्षक दिवस में। अंतर्राष्ट्रीय टाइगर डे कब मनाते हैं? तो जो विश्व टाइगर डे है, वो हम कब मनाएँगे? 23 नंबर का 29 जुलाई को मनाएँगे। 29 जुलाई को मनाएँगे दोस्तों, भारत में टाइगर स्टेट किसे कहा जाता है? मध्य प्रदेश को कहा जाता है। टाइगर स्टेट के मामले में दुनिया में 70 परसेंट भारत में ही टाइगर हैं, ये एक खुशी की और गर्व की बात है। 2022 तक पूरे विश्व ने यह तय किया है कि टाइगर को दो गुना करने, यानी टी इंटू टू स्कीम चलाई जा रही है। 2022 तक दो गुना टाइगर को करने की स्कीम है, जिसमें भारत एक मात्र ऐसा देश है, उसने 2021 में ही इस लक्ष्य को प्राप्त कर लिया है। और टाइगर की बात की जाए तो टाइगर भारत में उनतीस सौ सड़सठ हैं, ठीक है ना, प्लस में ही है, लेकिन एनसीईआरटी अभी यही बोल रही है, नया डाटा आएगा वो बताएँगे, ठीक है। तो आंसर किसके साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर बी के साथ। जैव विविधता दिवस, बायोडाइवर्सिटी डे कब मनाया जाता है? तो दोस्तों याद रखिएगा, बायोडाइवर्सिटी डे अभी बताया है, जैव विविधता दिवस मनाया जाता है 22 मई को, क्लियर है। चलिए, एक मई किस रूप में मनाया जाता है? एक मई अभी अभी बताया था कि तीन को हटा दीजिए, एक बचेगा। 31 मई को विश्व तंबाकू निषेध दिवस मनाया जाता है। और तंबाकू निषेध दिवस की बात करें, देखो यहां पर 7 अप्रैल आप कर लीजिएगा, 7 अप्रैल आप कर लीजिएगा, क्या है ना, आप 7 अप्रैल कर लोगे? बताओ, 7 अप्रैल कर लोगे, कोई दिक्कत बताइए? आप कहोगे बिल्कुल सही बात है, कोई दिक्कत नहीं। पर्यावरण दिवस 5 जून कर लीजिएगा, महिला दिवस 8 मार्च कर लीजिएगा, क्या दिक्कत है? अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस हो जाएगा ना, ऑप्शन नंबर जाएगा बी के साथ, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। तो दोस्तों 25 क्वेश्चन में आप सभी बहुत अच्छी तरीके से शिरकत किए हैं मात्र 10 मिनट के अंदर, और उम्मीद यह है कि आपने चैनल को ईमानदारी से ईमानदारी से सिलेक्शन लेने के लिए ईमानदारी से सब्सक्राइब कर लिया होगा, वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा। इससे कुछ नहीं होता है, बस हमारे आपके दिल मिलने चाहिए। हमारे लिए सब्सक्रिप्शंस नहीं इंपॉर्टेंट, आपका सिलेक्शन इंपॉर्टेंट है। आप सभी के माता पिता को मेरा जय हिंद, आदाब, सत श्री अकाल, ताल ठोकर, जय महाकाल, प्रणाम, नमस्ते। तो दोस्तों उम्मीद यह है कि सिलेक्शन ताबड़तोड़ होने चाहिए, हर घर में ताबड़तोड़ सिलेक्शन आने चाहिए। जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद।